हमने ये चैप्टर स्टार्ट कर लिया था फाइनेंशियल सिस्टम। फाइनेंशियल सिस्टम में तीन चीजें थी। सबसे पहले क्या था? Financial market, financial institute, financial product. ये पूरा का पूरा फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन की लिस्ट है और ये पूरे पूरे प्रोडक्ट की लिस्ट है, ठीक है। चलिए, मार्केट अब हमने पूरे से खत्म कर लिया है। आज का जो हमारा टॉपिक है दैट वाज फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन। बच्चा, क्या मैं उसे कैपिटल मार्केट के इन्वेस्टमेंट इंस्टीट्यूशंस बोल सकती हूँ? फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन बोलो या फिर कैपिटल मार्केट इन्वेस्टमेंट के इंस्टीट्यूशंस, मतलब ये लोग पैसा यहाँ लगाते हैं, ठीक है। कहाँ? सिक्योरिटी मार्केट में, कैपिटल मार्केट में, प्राइमरी मार्केट अभी हम पढ़ रहे हैं, ठीक है। चलिए, तो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन के यहाँ पर लिस्ट है, कुछ नाम दे रखे हैं। सबसे पहला नाम क्या लिखा है? नेशनल लेवल इंस्टीट्यूशन। तो नेशनल लेवल के कुछ इंस्टीट्यूशन की लिस्ट है और कुछ नहीं, ऐसे ही स्टेट लेवल की है। और क्या लिखा है? Qualified institutional buyer, foreign portfolio, private, angel, venture, pension, ये सारे के सारे इंस्टीट्यूट है जो पैसा लगाते हैं। तो एक एक को लेकर चलिए डिटेल में पढ़ेंगे। सबसे पहले आपको हेडिंग मिलेगी आपकी बुक में कैपिटल मार्केट इन्वेस्टमेंट इंस्टीट्यूशन। तो इस इंट्रोडक्शन में कुछ भी नहीं है, इधर उधर की जनरल बातें कर रखी है। सीधा स्टार्ट करेंगे। सबसे पहला जो इंस्टीट्यूशन पढ़ने वाले, क्या लिखा है? ये नेशनल लेवल के इंस्टीट्यूशन, वर्ड में ही मीनिंग ढूंढो। ये इंस्टीट्यूशन ऑल ओवर इंडिया काम कर रहा होगा। इन्होंने कहा भैया ऑल ओवर इंडिया कौन काम कर रहा है? तो सबसे पहले उन्होंने बोल दिया ऑल इंडिया डेवलपमेंट बैंक, जिसको शॉर्टकट में क्या बोल दिया? ए आई डी बी एस, ठीक है। चलिए, includes those development bank which provide institutional, institutional credit not only to large, और क्या लिखा है बच्चा? मीडियम भी, but also help promotion development of the small scale industrial unit. इन्होंने कहा ये all over India development bank है, नाम से समझो, पूरी इंडिया में, पूरी इंडिया में क्या कर रहा है बच्चा? डेवलपमेंट कर रहा है, किसका? बैंक्स का। इन्होंने बोला बस बड़ी बड़ी स्केल वाली कंपनी ही नहीं, मीडियम वाली स्केल कंपनी नहीं, बट क्या बच्चा? स्मॉल स्केल इंडस्ट्री भी। बच्चा इन्होंने कहा कुछ बैंकों के नाम बता रहे जो पूरे ऑल ओवर इंडिया में काम करते हैं, कुछ बैंकों के नाम बता रहे जो पूरी इंडिया में काम करते हैं। क्लियर है? सबसे पहले नाम सुना है IDBI, industrial development bank of India. दूसरा क्या लिखा है? IFCI, industrial finance corporation of India. हम कुछ नहीं बैंकों के नाम पढ़ रहे हैं, ये बैंक क्या कर रहे हैं? पूरी इंडिया, लिखा है ना ऑल इंडिया डेवलपमेंट बैंक्स, ठीक है। फिर क्या लिखा है? सिडबी, क्या लिखा है? Small industry development bank of India.
फिर क्या लिखा है बच्चा? IIBI, Industrial Investment Bank of India Limited, बैंकों के नाम है। क्या है? बैंकों के नाम। बच्चा इस बैंकों के नाम के अंदर को ये पैराग्राफ है ना, ये पैराग्राफ क्या बताता है? पूरा का पूरा डेटा बताता है, उसकी हिस्ट्री बताता है, कब बना, किस पर्पस के लिए बना। क्या बात समझ में आ रही है? थोड़ा नाम पर जाएंगे, इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट बैंक, नाम से ही ढूंढो, इंडस्ट्री को डेवलप करने वाला बैंक। तो ये क्या करता होगा? उन इंडस्ट्रीज को लोन देता होगा। वेरी गुड, समझ में आया? फा-, क्या लिखा है? इंडस्ट्रियल फाइनेंस कॉर्पोरेशन, ये क्या कर रहा है? फाइनेंस दे रहा है इंडस्ट्रीज को ही, ठीक है। तीसरा नाम क्या है? स्मॉल इंडस्ट्री, छोटी छोटी इंडस्ट्रीज के लिए भी है ये। बात समझ में आई? इंडस्ट्रियल इन्वेस्टमेंट बैंक, ये क्या कर रहा है? इन्वेस्टमेंट, इन्वेस्ट कर रहा है। बच्चा अब इन्होंने एक डेटा दे रखा है, भैया बना कब था? 1964। ये कब बना था? 1948। बच्चा ये कब बना था? मुझको ही नहीं दिख रहा। 1990 को। भैया ये कब बना था? 1985। तो ये सारा जो डेटा है ना बच्चा, ये जनरल डेटा जो आपको याद करना पड़ेगा, क्योंकि मैंने आपको क्वेश्चन पेपर दिखाया और क्वेश्चन पेपर में साफ-साफ लिखा है, राइट और शॉर्ट नोट आ जाता है ना। अगर इन्होंने बोल दिया आईडीबीआई में राइट और शॉर्ट नोट लिखो, तो आप पहले बता दोगे, फुल फॉर्म बताओगे पहले, किसके लिए है ये, इंडस्ट्रीज को डेवलप करने के लिए। स्टैब्लिश कब हुआ? 19। ये अपेक्स फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है for the industry development country, purpose बता दिया। केटर करता है, डाइवर्सिफाई करता है नीड्स ऑफ द मीडियम और लार्ज स्केल इंडस्ट्री। इन्होंने बोला भैया all India development banks large medium small सबको करता है, ये सब लार्ज मीडियम स्मॉल सब आ गए ना। तो अभी हम आईडीबीआई पढ़ रहे हैं, ये क्या बोल रहे हैं, हम किसको कवर करते हैं, मीडियम और लार्ज को। फाइनेंशियल असिस्टेंस देते हैं, मतलब फाइनेंस दिया जाता है, पैसे दिए जाते हैं ना, फाइनेंस की फैसिलिटी दी जाती है, बोथ डायरेक्टली भी करते हैं और बच्चा इनडायरेक्टली भी। Also promote institution engage in the industry development, हम उन सारे इंडस्ट्रीज को प्रमोट करते हैं बच्चा जो हमारे देश के डेवलपमेंट के लिए पर्टिकुलर इंडस्ट्रीज को लेकर, ताकि हमारे देश में इंडस्ट्री बढ़े तो ऑटोमेटिक हमारी इकोनॉमी ग्रो करेगी। डायरेक्ट असिस्टेंस देता है provided by way of project loan. अब एकदम काम बताना चालू कर दिया बच्चा, ये क्या कर रहा है, हेल्प करता है। क्या क्या फैसिलिटी देता है, project loan. What do you mean by project loan? कोई एक प्रोजेक्ट पूरा फाइनेंस है ना, हेल्प कर देता है पैसे के थ्रू। फिर क्या लिखे बच्चा, अंडर राइटिंग करता है। आईटेक्स कंपनी, आईटेक्स कंपनी क्या कर रहा है, आईपीओ लेकर आ रहा है। मुझे चाहिए एक अंडर राइटर, मुझे क्या चाहिए, एक अंडर राइटर। तो ये आईडीबीआई क्या बन जाएगा, अंडरराइटर, जो मुझे गारंटी वारंटी देगा कि टेंशन मत लो, हम 90% का सब्सक्रिप्शन करवा देंगे। तो ये उसके एकदम डिटेल काम की बात करें। मेन काम क्या है बच्चा? इंडस्ट्री डेवलपमेंट को लेकर फाइनेंस देना, ये तो मेन काम है। इसके अलावा वो क्या देता है बच्चा? प्रोजेक्ट लोन देता है। फिर क्या लिखा है? अंडरराइटिंग का काम करता है। और क्या लिखा है? इन इंडस्ट्रीज की सिक्योरिटीज को सब्सक्राइब करता है, मतलब इन्वेस्टमेंट करता है ना, खुद खरीद लेता है। मैं अगर टाटा कंपनी के शेयर्स खरीद रही हूँ तो मैंने शेयर्स में क्या किया? सब्सक्राइब किया ना। सब्सक्राइब करना मतलब खरीदना, मैंने इन्वेस्टमेंट किया। क्या लिखा है? सॉफ्ट लोन। क्या होगा सॉफ्ट लोन? छोटे तुरंत वाले। क्या लिखा है? टेक्निकल रिफंड लोन। बच्चा नाम पर ही जाओ, आपको बहुत एकदम एक्सपर्ट नॉलेज जरूरी नहीं है, वर्ड्स का ही मीनिंग निकालना है। क्या लिखा है बच्चा? टेक्निकली जो रिफंड करने वाली जो भी लोन्स होंगे उसमें वो क्या करता है बच्चा? लोगों की हेल्प करता है। किसी को देना है तो कह रहे टेक्निकली भी कुछ एरर है, मैं आपकी हेल्प कर देता हूँ। क्या बात समझ में आ रही है? एक्सेट्रा, मतलब ऐसे छोटे मोटे सारे काम। फिर क्या लिखा है? इनडायरेक्ट असिस्टेंस देता है किसमें? Provided in the form of refinance facility to industrial concern. What do you mean by refinance? फिर से फाइनेंस करना, मतलब मैंने ये कहा कि आईटेक्स कंपनी आपको लोन दे रही है। आईटेक्स कंपनी क्या दे रही है आपको? लोन। लेकिन मुझे डर लग रहा है कि भाई अगर तुम नहीं चुका पाए तो मुझे दिक्कत हो जाएगी, तो मैंने क्या कर लिया, अपने से बड़ी कंपनी से जाकर लोन ले लिया, रिस्क को कवर कर लिया। तो क्या रीफाइनेंस नहीं हो रही है? वापस मैंने दिया आपको लोन, मैंने आपको दिया लोन, आपने कहा दीदी तीन साल में चुकाएँगे, बोलो हाँ। इसे फाइनेंस करना बोलते हैं, इसे लोन देना बोलते हैं। लेकिन इसको हमने क्या कर दिया बच्चा, अपने आप को मैंने जो लोन दिया उसको भी मैंने क्या करवा दिया बच्चा, फिर से फाइनेंस करवा लिया, क्योंकि मुझे डर है, मुझे डर है कि बहुत मोटा अमाउंट है, नहीं आ पाए तो दिक्कत हो जाएगी, मेरा बिजनेस कैसे चलेगा। तो मैंने किसी और से लोन ले लिया, मैंने अभी आपको दस परसेंट में दे दिया, मैंने अभी आपको दस परसेंट में और सामने वाले को आठ परसेंट में कर दिया, पैसे भी तो कमाऊँगी, ज्यादा महँगा में अगर ले लूँगी लोन तो बच्चा मेरा लॉस है ना, तो रीफाइनेंस। इन्होंने कहा ये सारे काम करता है बच्चा। इन शॉर्ट मुझे बताओ, जब मैंने आईडीबीआई आपको पूरा रीड कराया तो उसमें क्या क्या पता चला, कब बना, मेन पर्पस क्या है और उसके पूरे फंक्शंस, यही पता चला। सेम अगर मैं बोलूं आईएफसीआई में भी है, रीड करते हैं, ये फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन सेटअप है, क्या लिखा है बच्चा इसको लेकर एक एक्ट है, इन ऑर्डर टू क्या लिखा है, लॉन्ग टर्म इंस्टीट्यूशनल क्रेडिट देता है मीडियम और लार्ज स्केल इंडस्ट्री को, मीडियम और लार्ज स्केल, मीडियम और लार्ज स्केल, ऑब्वियसली नीचे वाला क्या होगा, स्मॉल स्केल, ठीक है। It's aim to provide financial assistance किसको, इंडस्ट्री को, बाय वे ऑफ रुपी और फॉरेन करेंसी लोन, मतलब in the term of Indian, Indian rupee में भी लोन देता है और फॉरेन करेंसी। इस बैंक, ये बैंक बोलता है बाहर के भी प्रोजेक्ट को हम क्या कर देते हैं, फाइनेंस कर देते हैं, मतलब फॉरेन करेंसी देते हैं, ठीक है। अंडरराइटर का भी काम करता है, क्या ऊपर वाला भी अंडरराइटर का काम कर रहा था, सब्सक्राइब करता है मतलब इन्वेस्टमेंट करता है। क्या ऊपर वाला बैंक भी कर रहा था? हाँ कर रहा था भाई। Issue of stock, shares, bond, debenture, industrial concern. It is also diversifying the activity. Finance करता है किसको? मर्चेंट बैंकिंग को, सिंडिकेट्स ऑफ द लोन। अब ये सारे टर्म दीदी अपने बस के बाहर है। चलिए देखते हैं क्या लिखा है फिर भी। ये फाइनेंस देता है किसको? मर्चेंट बैंकिंग, मतलब ये कॉमर्स वाले बिजनेस की बात कर रहे हैं। अब वो मर्चेंट बैंकर की तरफ मत चले जाना, ठीक है। तो ये क्या कह रहा है बच्चा, ये नॉर्मल जो बिजनेसमैन होते हैं उनको क्या देता है? लोन। क्या लिखा है फिर? सिंडिकेशन ऑफ लोन। सिंडिकेट मतलब इकट्ठा, पूरे एसोसिएशन, पूरा इकट्ठा करके एक मोटा लोन प्रोवाइड करता है। फॉर्मुलेशन क्या लिखा है? What do you mean rehabilitation programs? Rehab करना, चीजों को ठीक करना। रिहैब वर्ड का मतलब होता है चीजों को ठीक करना। ऐसे कोई भी अगर प्रोग्राम्स होते हैं, इसको बनाता है, इसमें पैसे जो लगाने होते हैं वो लगाता है। असाइनमेंट रिलेटिंग टू क्या लिखा है बच्चा? अमलगमेशन और मर्जर। अगर कंपनी मर्जर कर रही है, अमलगमेशन कर रही है, तो बच्चा उसमें भी पैसे लगता है, तो इसमें भी क्या देता है बच्चा? अपनी फैसिलिटी देता है, लोन देता है, क्रेडिट करता है। क्या ये बात समझ आ रही है? इन शॉर्ट बच्चा मैंने दो आपको पढ़ाया, इसका मतलब ये नहीं कि मैं सब पढ़ाऊंगी, बस मैं आपको बता रही हूं कि कंटेंट अंदर का क्या है। एक बैंक है, कब बना है और उसके काम क्या है। क्या ये बात समझ में आई? ऐसे ही नाम से समझना मेन काम क्या है। स्मॉल इंडस्ट्री डेवलपमेंट बैंक का मेन काम क्या है? स्मॉल इंडस्ट्रीज को फोकस करना। वेरी गुड। मेन काम इससे नाम से समझो, industrial investment bank of India. बच्चा ये कह रहा है कि भैया हम इन्वेस्टमेंट करते हैं, अभी तक वो लोन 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 कह रहे थे, मेन काम लोन था, और अंदर अंदर जब पढ़ रहे थे तो इन्वेस्टमेंट भी कर रहे थे। इसका मेन काम क्या है? इन्वेस्टमेंट। क्या बात समझ में आई? नेक्स्ट हेडिंग देखो क्या लिखा है, स्पेशलाइज्ड फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन। मैं इनके अंदर की डिटेलिंग बच्चा इसलिए नहीं पढ़ा रही क्योंकि मैं पढ़ाऊंगी भूल जाओगे, खुद भी पढ़ोगे भूल जाओगे, क्योंकि किसको याद रहेगा किस ईयर में ये आया था। इतनी सारी जो चैप्टर भी हमने पढ़े उसकी लिमिट क्या कम थी जो अब आपको ईयर भी याद करना पड़ेगा। आपका बाय डिफॉल्ट कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाना चाहिए कि भैया पहले हमें पकड़ना है मेन काम को। मेन काम इसका क्या है ये नाम से हमें समझ में आ जाए, क्योंकि राइट और शॉर्ट नोट में नाम तो लिखा होगा ना, नाम से मेन काम तो समझ में आ जाएगा। और एंसिलरी क्या क्या काम होते हैं, एंसिलरी क्या क्या काम होते हैं वो आपको कैसे पता चलेगा, कैसे पता चलेगा बच्चा, मैं आपको एक जनरल लिस्ट दूंगी जो अभी दूंगी, थोड़ा सा बस पेशेंस रखो। हेडिंग क्या लिखा है बच्चा, स्पेशलाइज्ड फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन, स्पेशलाइज्ड है। हमने अभी पहला क्या पढ़ा था, ये पूरी इंडिया में डेवलपिंग बैंक्स है, बैंकों की लिस्ट थी। ये क्या बोल रहा है बच्चा, स्पेशलाइज्ड है। किसमें स्पेशलाइज्ड है? फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन, मतलब फाइनेंस देने में नाम से समझेंगे क्या लिखा है, I F C I venture capital fund. क्या ये नाम कहीं सुना सुना लग रहा है?
इसी बैंक का, इसी बैंक का एक वेंचर कैपिटल फंड है। ये बैंक क्या कर रहा था? फाइनेंस प्रोवाइड कर रहा था इंडस्ट्रीज को, यही था। इसने अपनी ही दूसरी दुकान खोली, दूसरी कंपनी खोली, ठीक है। और क्या काम कर रही है वो? Venture capital. वेंचर कैपिटल आ जाएगा तो दिमाग में क्लिक होना चाहिए स्टार्टअप, रिस्क लेना। वेंचर का मतलब ही रिस्क होता है। वेंचर वर्ड का मतलब ही क्या होता है? रिस्क। जो भी कंपनी स्टार्टअप कर रही है बच्चा, उनको ये क्या करता है? स्पेशलाइज्ड फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है ये, उन्हीं को बस क्या करता है बच्चा? हेल्प करता है। क्या ये बात समझ में आ रही है? वो स्टार्टअप, उन्होंने कहा ये क्या हो सकता है startup? Risk capital, technology, finance, जो नई नई चीजें आती है। क्या ये बात समझ में आ रही है? मैं अभी आपको मेन पर्पस बता रही हूँ, सबका क्या बता रही हूँ? Main purpose. फिर क्या लिखा है बच्चा? आईसीआईसीआई बैंक को नहीं जानते क्या? उसी ने अपनी दूसरी एक कंपनी खोली है जिसने क्या बोल दिया? ये बात समझ में आ रही है? आईएफसीआई ये एक बैंक है, इसने ही अपना एक वेंचर कैपिटल अलग से एक कंपनी खोली, इसलिए बोले ये स्पेशलाइज्ड है। ये लोग स्पेशलाइज्ड है मतलब एक प्रोफेशनल टीम है जो दूर से ही भाप लेते हैं भैया आने वाले दस साल स्टार्टअप कंपनी का क्या है, ये लोग ज्यादा रिस्क उठाने को तैयार है। सेम आईसीआईसीआई का भी क्या है बच्चा? वेंचर, ठीक है। फिर क्या लिखा है ये नाम से समझो, टूरिज्म फाइनेंस कॉर्पोरेशन, मतलब जहां जहां जिस स्टेट में क्या हो रहा होगा बच्चा, टूरिज्म को प्रमोट किया जा रहा है, तो ये उनको फाइनेंस की फैसिलिटी देता है। बड़ा प्रोजेक्ट, पैसा, ठीक है, नाम बस। तीसरी लिस्ट क्या लिखी है? इन सब का काम क्या होगा? इन्वेस्टमेंट। इन सब का काम क्या होगा? इन्वेस्टमेंट। सबसे पहला नाम नहीं जानते क्या? एलआईसी। एलआईसी आपसे पैसे ले लेता है, कहाँ लगाता है? सिक्योरिटी मार्केट में इन्वेस्टमेंट करता है। समझ में आया? यूटीआई को सुना सुना है, unit trust of India, mutual fund याद आया? रखो जरा, ये पहला म्यूचुअल फंड था, लेकिन क्या ये बंद हो गया है क्या? बता रही मुझे बताओ, इंश्योरेंस का काम बस एलआईसी करता है क्या? बाकी लोग भी करते हैं ना। म्यूचुअल फंड का काम यूटीआई बस करता है क्या? नहीं, बाकी प्राइवेट भी तो है। वापस वापस वापस, इंश्योरेंस का काम करने वाले बच्चा बहुत सारी कंपनी है, लेकिन एलआईसी भरोसे वाली है क्योंकि ये गवर्नमेंट से ओन है। सेम म्यूचुअल फंड का काम करने वाली बहुत सारी प्राइवेट कंपनी है, लेकिन यूटीआई क्या होगी? एक गवर्नमेंट, गवर्नमेंट रेगुलेटेड। क्या ये बात समझ है? जैसे एलआईसी है वो लाइफ इंश्योरेंस को लेकर कर रहा है, लेकिन प्राइवेट कंपनीज भी हैं। सेम यूटीआई है म्यूचुअल फंड को लेकर काम कर रहा है, लेकिन दूसरी कंपनी जो है, अपन ने एग्जाम्पल पढ़ा था फ्रैंकलिन करके, कुछ कुछ आप नाम सुन रहे थे, वेरी गुड। और म्यूचुअल फंड हमने तो देखा ना कि भैया टाटा, रिलायंस, आईडीबीआई का एग्जाम्पल देख रहे थे, एसबीआई का मैंने बनवा दिया था, सब वेरी गुड। तो जो ये अलग से बना था, क्या ये बात समझ में आई? सेम क्या लिखा है? जीआईसी क्या है?
ये सारे के सारे इंस्टीट्यूशन है जो क्या करते हैं, इन्वेस्टमेंट। ये लोगों का पैसा, एलआईसी का पैसा इकट्ठा किया, इन्वेस्ट किया। बच्चा यूटीआई में क्या किया, छोटा छोटा पैसा, म्यूचुअल फंड है ना, पैसा आपका सेविंग लिया और क्या किया, मार्केट में लगाया। जीआईसी क्या बोल रहा है, जनरल इंश्योरेंस, ये तो लाइफ है ना, लाइफ को लेकर छोड़ दो, बाकी सब जनरल क्या है, फायर हो गया, हेल्थ हो गया, कितनी सारी चीजें होती हैं, ठीक है। तो उन्होंने कहा ये जनरल इंश्योरेंस, मैं आपको भी मेन काम समझा रही हूँ ताकि कंसेप्ट के हिसाब से अंदर का डेटा जितना भी पढ़ो कम ही पढ़ने वाला है। बच्चा ये सारी की सारी कंपनी ना स्पेशल एक्ट के अकॉर्डिंग बनी है। एलआईसी का एक एलआईसी एक्ट है, लाइफ इंश्योरेंस एक्ट, तो ये स्पेशल एक्ट वाली कंपनी हो गई। यूटीआई का एक एक्ट है, यूटीआई एक्ट है। बच्चा सेम जनरल इंश्योरेंस बिजनेस का भी एक एक्ट है। मैंने आपको बताया था जब भी कोई कंपनी बनती है और साथ में पैरेलली उसका एक एक्ट होता है तो वो सारी कंपनीज कौन सी हो जाती है, स्पेशल एक्ट वाली कंपनी। जैसे कि आपका इंस्टीट्यूट, आपका इंस्टीट्यूट का एक एक्ट भी है और आपका इंस्टीट्यूट भी एक कंपनी है, ठीक है। तो ये जनरल इंफॉर्मेशन जब आप राइट और शॉर्ट नोट लिखोगे तो बता दोगे इसके, इसके अलग से इंडिविजुअल एक एक्ट है, ये स्पेशल एक्ट वाली कंपनीज है। क्या बात समझ में आ रही है? अभी हम पढ़ क्या रहे, वापस आओ, क्या पढ़ रहे हो हम? फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन की पूरी लिस्ट पढ़ रहे हैं, जिसमें सबसे पहले हम कौन सा पढ़ रहे हैं, ये पूरी इंडिया में काम करते हैं। इन्होंने फोकस किया पहले हम बैंकों की बात करें, ये बैंकों के नाम बता दिए। फिर इन्होंने कहा भैया स्पेशलाइज्ड फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन के नाम बता दिए, क्या बात समझ में आई? फिर इन्होंने क्या बता दिया, इन्वेस्टमेंट इंस्टीट्यूशन, ये तीन नाम बताए। पहले बताओ यहाँ तक चीजें क्लियर है? ऑल ओवर इंडिया मतलब सेंट्रल लेवल में काम कर रहे हैं। अगर सेंट्रल लेवल में काम करो तो ऐसे ही क्या होगा बच्चा, स्टेट लेवल भी। कुछ डाउट है क्या? हम्म हम्म चलो बता दी मैं, ठीक है। हाँ बहुत जनरल डाउट है, आ रही मैं, ठीक है। वापस से थोड़ा सा भी लीग में कनेक्ट करती हूँ, ठीक है। नेशनल लेवल समझ में आ गया बच्चा। ऐसे इन्होंने क्या बोला, स्टेट लेवल। अब ये पूरे इंडिया में काम कर रहे थे वो नेशनल लेवल, एक पर्टिकुलर स्टेट में। उन्होंने बोला स्टेट फाइनेंशियल कॉर्पोरेशन, इसका स्पेसिफिक काम क्या होगा पर्टिकुलर स्टेट में, फाइनेंस। फिर क्या लिखा है, स्टेट, एक पर्टिकुलर स्टेट में इंडस्ट्री को डेवलप करना। हमारा एमपी स्टेट की बात करें, एक पर्टिकुलर एमपी के इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट को लेकर ये क्या देते हैं, लोन की फैसिलिटी देते हैं। बच्चा अब ये है पूरा शॉर्टकट जो मैं आपको प्रोवाइड करने वाली। इस शॉर्टकट की मैं अगर बात करूँ तो सबसे पहले हमने क्या पढ़ा, नेशनल लेवल में क्या पढ़ा, ऑल इंडिया डेवलपमेंट बैंक, जिसमें हमने ये चार पढ़े बच्चों, पहले बताओ मेन काम देखो, फाइनेंस करना इंडस्ट्री को मीडियम और लार्ज, फाइनेंस करना बच्चा, फाइनेंस करना और डाइवर्सिफाई करना किसको बच्चा, फाइनेंस करना to diversify growth of the industry. ये स्मॉल इंडस्ट्री क्या बोल रहे हो, फाइनेंस करना किसको, माइक्रो स्मॉल और मीडियम। इंडस्ट्री इन्वेस्टमेंट क्या लिखा है, फाइनेंस करना किसको, सिक इंडस्ट्री बोले तो डूबने वाली, खत्म होने वाली, बीमार, सिक मतलब बीमारी होता है ना, सिक है यार ये तो, है ना, तो जो बीमार है खत्म ना हो जाए इसलिए ये इनको फाइनेंस देते। ये मेन ऑब्जेक्ट है। बाकी सब में कॉमन ऑब्जेक्ट, प्रोजेक्ट लोन का काम सब देते हैं, अंडरराइटिंग का काम सब करते हैं, डायरेक्ट सब्सक्रिप्शन मतलब इन्वेस्टमेंट हर कोई करता है यार। फिर क्या लिखा है, रीफाइनेंस, मर्चेंट बैंकिंग, बिजनेसमैन को देना, सिंडिकेशन ऑफ लोन। मैं बस आपको ये कह रही हूँ कि सब तो आएगा नहीं, आएगा कोई एक। फॉर एग्जाम्पल डी वाला आ गया तो आप पहले तो नाम बताना, उसका मेन ऑब्जेक्ट बताना और बाकी के काम बता दोगे। और अगर एकदम और एक्स्ट्रा लिखना है तो बच्चा कब स्टार्टअप हुआ है वो आप खुद से याद करना, क्योंकि ऑब्वियसली वो डेटा मुझे मालूम है आप भूल जाओगे, मैं कितना भी याद कराऊं, अभी याद करा के टाइम वेस्ट होगा, घर पे जाके खुद याद करोगे टाइम वेस्ट होगा, एग्जाम में तो मुझे मालूम है नहीं लिख पाओगे, क्योंकि एसएलसीएम में लिमिट बहुत सारी है अभी दूसरे चैप्टर की, इसलिए मैं ईयर में अभी फोकस नहीं कर रही हूँ। लेकिन मुझे ये मालूम है क्या इतना तो लिख सकते हो ना बच्चा, नाम से मेन पर्पस क्लिक होना चाहिए, और कॉमन तो मैंने बता दी ना सबके क्या कॉमन है, सेम। स्पेशलाइज्ड फाइनेंस इंस्टीट्यूशन पढ़ा जिसमें I F, I F C I का ही वेंचर, आई सी आई का ही वेंचर और ये टूरिज्म वाला। मेन बच्चा वेंचर रिस्क उठाना, तो क्या बोल रहे हैं, फाइनेंस क्या करते हैं बच्चा, IT technology को। ये भी क्या बोल रहा है, IT technology, दोनों सेम है, बस दो अलग अलग कंपनी के। ये क्या कर रहा है, टूरिज्म सेक्टर के, ये मेन काम है। कॉमन क्या है, ये साथ में क्या करते हैं, लोन भी देते हैं, सब्सक्राइब भी करते हैं और टेक्नोलॉजी को प्रमोट करते हैं। बात समझ में आ गई? तो मैं आपको कॉमन भी दे दिया ताकि आपको दिक्कत ना हो, लेकिन रीड एक बार करना है पूरा पैराग्राफ। फिर बच्चा इन्वेस्टमेंट इंस्टीट्यूशन भी पढ़ा था, इन्वेस्टमेंट इंस्टीट्यूशन में क्या पढ़ा, एल आई सी, यू टी आई और वी आई सी। एल आई सी किसको फोकस करता है, इंश्योर करता है लाइफ, और ये क्या करता है, एनकरेज करता है सेविंग इन्वेस्टमेंट इन इंडिया। मतलब ये म्यूचुअल फंड छोटी छोटी सेविंग्स को क्या करता है, सेविंग को एनकरेज करता है कि भैया लाओ सेविंग करो, दो यहाँ हम इन्वेस्ट करेंगे। और ये क्या कर रहा है, जनरल इंश्योरेंस जो कि नॉन लाइफ है। कॉमन क्या है, कोई कॉमन पॉइंट नहीं है, काम ही अलग है ना।
सबके काम अलग है ना, क्या कॉमन पॉइंट होगा, ठीक है। लेकिन ये है कौन से, सबका काम क्या है, यही तो कॉमन है। सिक्योरिटी मार्केट में लगाना, सिक्योरिटी मार्केट तो अच्छा खासा है। इसमें आपको क्या बताना है, एक्ट बताना है। लाइफ इंश्योरेंस, यूटीआई, जीआईसी, इन सब के क्या है, एक्ट है। ये स्पेशल एक्ट कंपनीज है, क्या ये मन से नहीं बना पाओगे? और एक बार रीड करना वो पैराग्राफ, तो रीड करना है अपन को। क्या ये बात समझ में आई? अब स्टेट लेवल के थे बच्चा, स्टेट लेवल के उनका state financial, state industrial, main क्या है, स्टेट फाइनेंस कॉर्पोरेशन क्या बोलता है, मैं किसको फोकस करता हूँ, डेवलपमेंट ऑफ स्मॉल और medium in a particular state, क्योंकि इससे पहले पूरे ऑल ओवर इंडिया था। ये क्या करता है, प्रमोट करता है industry development in respective state. Respective state मतलब जिस भी स्टेट की बात हो रही है। प्रोवाइड करता है फाइनेंशियल असिस्टेंस किसको बच्चा, स्मॉल को। और अदर ऑब्जेक्ट्स में कॉमन ही बातें हैं। फाइनेंशियल असिस्टेंस मतलब पैसे, लोन देना भाई, सब्सक्रिप्शन मतलब इन्वेस्टमेंट करना। बच्चा ये सब बैंक्स ही है, लेकिन ये बैंक कहाँ है, स्टेट लेवल के। इनके कॉमन पॉइंट्स वही हो जाएंगे जो नेशनल लेवल के हैं। क्या लिखा है, providing assistant to newer type of business, जैसे एग्जाम्पल दे रखा है फ्लोरी, टिश्यू कल्चर, ये सब क्या है बच्चा, कुछ आइडिया?
प्लांटिंग से रिलेटेड।
तुरंत रिसर्च करो, खोलो गूगल खोलो।
अरे फ्लोरिकल्चर मतलब वो फ्लोरा।
तो इन शॉर्ट फूलों की खेती काइंड ऑफ, टिश्यू कल्चर मतलब वही जो क्रॉस करके लोग चेंज करते हैं, इन सारे बिजनेसेस को क्या करता है बच्चा, ये पर्टिकुलर स्टेट ऑब्वियसली ग्रो करेगा ना इससे, इनका फोकस पर्टिकुलर स्टेट को लेकर है। Variety of promotional activity, industry survey करना, एंटरप्रेन्योरशिप ट्रेनिंग देना, डेवलपमेंट प्रोग्राम, ये सारी चीजें मैंने ना आपके लिए शॉर्ट में कर कर दे दी है। लेकिन स्टिल मेरी रिक्वेस्ट है, रीड तो करना पड़ेगा ताकि लिख सको ना और अच्छे तरीके से, ठीक है। लेकिन ये मेहनत मैंने आपको श्रिंक कर कर भी दे दी है ताकि एग्जाम इतना तो याद रहे, थोड़ा सा बनाकर फ्रेमिंग कर सके। क्लियर है? तो इन शॉर्ट क्या मैं ये बोलूं, फर्स्ट नेशनल लेवल समझ आ गया, दूसरा स्टेट लेवल समझ में आ गया। जब हमने स्टार्ट किया था तो पहला फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन क्या है, नेशनल लेवल, फाइनेंस की फैसिलिटी दे रहा है ना। दूसरा state level, very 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 important, जो अब हर जगह आपको सुनने को मिलेगा, और फर्स्ट पार्ट में जब हम पढ़ेंगे, जो चैप्टर अभी पढ़े नहीं है उसमें बहुत बार रिपीट भी होगा। तो क्या है वो नाम बचा, क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल। वर्ड से समझो, बायस है ये लोग।
मतलब सिक्योरिटीज खरीदेंगे। आ जाइए, बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। क्वालिफाइड, ये एक इंस्टीट्यूशन बायर है, एक इंस्टीट्यूशनल, सारे इंस्टीट्यूट की लिस्ट पढ़ रहे हैं ना, बायर है, लेकिन ये जो बायर है वो क्या है बच्चा, क्वालिफाइड है। क्वालिफाइड है दैट मीन्स कि ये एक लिस्ट में कवर होता है जो सेबी, सेबी ने बोल रखा है, सेबी ने बोल रखा है, इनकी लिस्ट है क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल बायर की। अगर वो इसमें से है तो वो क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल बायर है, अदरवाइज नहीं। क्यूआईबी एक तरीके का इन्वेस्टमेंट इंस्टीट्यूशन है, क्यूआईबी शॉर्टकट में बोला, ठीक है, ये एक तरीके का इन्वेस्टमेंट इंस्टीट्यूशन है हु बाय, जो क्या करता है, कंपनी के शेयर्स खरीदता है, या फिर मैं बोलूँ इन्वेस्टमेंट करता है, ठीक है, ऑन अ लार्ज स्केल। एक शेयर, दो शेयर, तीन शेयर नहीं खरीदता है, ये बड़े बड़े इन्वेस्टर्स हैं, ये लार्ज स्केल में शेयर्स खरीदते हैं। एक्सपर्टाइज होती है इनके पास, फाइनेंशियल प्रोफिशिएंसी होती है, मतलब नॉलेज है, ठीक है, और ये प्रोफेशनल टीम है, इन्हें मालूम है कि किस कंपनी में इन्वेस्टमेंट करना है और किस कंपनी में इन्वेस्टमेंट नहीं करना है। To evaluate, to invest the capital market. तो क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल बायर एक बायर है, कंपनी का शेयर खरीदता है, लेकिन शेयर छोटे मोटे नहीं खरीदता है, लार्ज लेवल में। According to regulation of the SEBI, कौन से बच्चा, आईसीडीआर। आईसीडीआर के अकॉर्डिंग क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल बायर की पूरी लिस्ट है। बच्चा सबसे पहला नाम क्या लिखा है, तो म्यूचुअल फंड क्या है, पढ़ा है, जो सबकी सेविंग्स को इकट्ठा कर कर क्या करता है, एक प्रोफेशनल टीम को देता है और पैसा लगाता है। तो म्यूचुअल फंड वो क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल बायर है। बात समझ में आ गई। वेंचर कैपिटल फंड, ये भी क्या है, क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल बायर है, लेकिन इसका पैसा कहाँ लग रहा होगा, ऑब्वियसली स्टार्टअप, रिस्क लेने वाली कंपनीज में। ऑल्टरनेटिव इन्वेस्टमेंट फंड, ये वर्ड एक आध बार ऐसा आया है, लेकिन मैंने कहा था कि इसे हम पढ़ेंगे। बच्चा इसको शॉर्टकट में एआईएफ बोलेंगे, ऑल्टरनेटिव इन्वेस्टमेंट फंड। अभी इसकी डिटेलिंग में नहीं जाएँगे, इसके नाम से समझो, ये ऑल्टरनेटिव इन्वेस्टमेंट फंड है, किसी का कोई सहारा नहीं तो ये सहारा बन सकता है। ये एक ऑल्टरनेट तरीका है जिससे आप पैसों की हेल्प ले सकते हो। It is just like a mutual fund. Mutual fund समझते हैं, कलेक्टिव इन्वेस्टमेंट स्कीम समझते हैं, पक्का? म्यूचुअल फंड जैसे ही था, तो ऑल्टरनेटिव इन्वेस्टमेंट फंड भी क्या है, म्यूचुअल फंड जैसा है, बस इसके नाम अलग है, लेकिन कितना अलग है ये हमारी लिस्ट में है अभी, ये अभी हमारी लिस्ट में है, दिख नहीं रहा, ये रहा, पढ़ेंगे इसके भी डिटेल में। अभी हम लिस्ट पढ़ रहे हैं क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल बायर क्या क्या है। अब क्योंकि मुझे म्यूचुअल फंड समझाना नहीं पड़ रहा क्योंकि पूरा कॉन्सेप्ट समझ चुके हो। वेंचर कैपिटल फंड रिस्क की, बच्चा वेंचर कैपिटल फंड भी तो म्यूचुअल फंड जैसा ही है, वो भी लोगों के पैसे को इकट्ठा करके कहाँ लगा रहा है, रिस्क लेने जा रहा है ना।
म्यूचुअल फंड की तो बहुत सारी स्कीम थी ना, ज्यादा रिस्क लेना कम रिस्क लेना। तो एक्चुअल में सबका पर्पस क्या है कि आप इन्वेस्टर के पैसे को इकट्ठा किया और कहीं ना कहीं लगाया। म्यूचुअल फंड बहुत सारी स्कीम में लगाता है, वेंचर कैपिटल फंड क्या करता है बच्चा, रिस्की चीजों में लगाता है। ऐसे ही ऑल्टरनेटिव इन्वेस्टमेंट फंड भी होता है बच्चा, ऐसे ही ऑल्टरनेटिव इन्वेस्टमेंट फंड भी होता है, जो थोड़ी सी डिटेल में आगे पढ़ेंगे, अभी कुछ नहीं बोल रहे, ठीक है। नेक्स्ट क्या लिखा है, फॉरेन वेंचर कैपिटल इन्वेस्टर। ये इन्वेस्टर भी पैसा ही लगा रहा है, रिस्की चीजों में पैसा लगा रहा है, लेकिन ये इंडिया का है कि इंडिया के बाहर का? बाहर का, इसलिए क्या बोल दिया भैया, फॉरेन का वेंचर कैपिटल इन्वेस्टर है। इंडिया का है तो हमने बोल दिया वेंचर कैपिटल फंड, बाहर का है तो आगे बस फॉरेन चिपका दिया। क्लियर है? जो रजिस्टर्ड है, मजाल है क्या बिना रजिस्टर्ड वाला बंदा यहाँ कर इन्वेस्टमेंट कर पाएगा? बिल्कुल भी नहीं, ठीक है। पहला पॉइंट समझ में आ गया। तो ये क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशन बायर की क्या बच्चा, लिस्ट है। दूसरा क्या लिखा है, फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर। पोर्टफोलियो बोले तो बहुत सारे इन्वेस्टर्स मिलकर, लेकिन ये कहाँ के, इंडिया के कि इंडिया के बाहर के? बाहर के, फॉरेन बोल दिया ना। अगर फॉरेन बोल दिया तो अदर देन इंडिया। लेकिन क्या लिखा है, इंडिविजुअल, कॉर्पोरेट बॉडीज और फैमिलीज ऑफिस। इन्होंने ये बोला है फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर हमारा क्या है बच्चा, क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल बायर है, लेकिन ये जो इन्वेस्टर है बाहर का, इसमें कौन नहीं है, क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल लिस्ट में कौन कौन नहीं है, इंडिविजुअल। इंडिविजुअल जाए तो इंसान समझ जाना, इंडिविजुअल बोले तो इंसान, पर्सन लिखा होता तो इंसान मत समझना, वो आर्टिफिशियल बॉडी भी हो सकती है। फॉरनर इंसान, क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल बायर नहीं है। वापस हम क्या पढ़ रहे हैं, क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल बायर की लिस्ट। क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल बायर में इन्होंने बोला कौन आता है, फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर। ये इन्वेस्टर इंसान नहीं होना चाहिए, मतलब ये कोई ना कोई आर्टिफिशियल बॉडी है। बात समझ में आई? फिर क्या लिखा है, कॉर्पोरेट बॉडीज भी नहीं। अब कॉर्पोरेट बॉडी क्या होती है, कॉर्पोरेशन मतलब क्या होता है, कॉर्पोरेशन क्या होता है, कंपनी। लेकिन कंपनी के अलावा भी तो दूसरी एंटिटीज होती हैं। वेरी गुड, दूसरी ऑर्गेनाइजेशन भी तो होती है। अब चलो ये कॉर्पोरेट बॉडीज में थोड़ा सा फोकस हो जाता है, मानसी का फेस मुझे दिख गया है, है ना? बच्चा कॉर्पोरेटाइजेशन मतलब एक तरीके से कहीं ना कहीं रजिस्टर्ड है, नॉन रजिस्टर्ड चीजें बची है ना। हम क्या बोलते हैं, कंपनी कॉर्पोरेट है मतलब रजिस्टर्ड है, लेकिन क्या यहाँ इंडिया में नॉन कॉर्पोरेशन वाली कोई चीज नहीं है? मतलब इन्होंने क्या बोल दिया, एसोसिएशन बना दिया अपना खुद का, जो कि कहीं भी रजिस्टर्ड नहीं है। क्या बात समझ में आ रही है? ये कह रहे हैं हम कॉर्पोरेट बॉडीज की बात नहीं कर रहे हैं, इंसान की बात नहीं कर रहे हैं, और कुछ फैमिली ऑफिस, जैसे हमारे इंडिया का कल्चर है एच यू एफ का, क्या होता है एच यू एफ? फैमिली। तो ये कह रहे हैं ये सारे कॉन्सेप्ट अगर वहाँ चल रहे हैं, इंडिया के बाहर इतनी सारी कंट्रीज में इतने सारे कॉन्सेप्ट होंगे ना, तो इन्होंने कहा कि भैया हमने सबको कवर कर लिया है, और क्या बोला, क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल बायर में कौन आएगा? इन्होंने कहा फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर आएगा। ये फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर हमारा नेक्स्ट हेडिंग है। कौन होता है डिटेल में पढ़ेंगे, हर चीज की डिटेलिंग है बच्चा। मतलब क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशन बायर एक लिस्ट है, उसमें जो जो एक एक वर्ड है उसकी एक डिटेलिंग है। म्यूचुअल फंड की डिटेलिंग नहीं थी क्या? पूरा चैप्टर था बच्चा, बस मुझे अब समझाना नहीं पड़ रहा उसे क्योंकि कंसेप्ट क्लियर है। ऐसे फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर एक होता है, ठीक है। इन्होंने बोल दिया उस इन्वेस्टर में हम इंडिविजुअल की बात नहीं कर रहे हैं, कॉर्पोरेट बॉडीज की बात नहीं कर रहे हैं, फैमिली ऑफिस की बात नहीं कर रहे, तो कर किसकी रहे हैं? पढ़ेंगे ना बच्चे, किसकी कर रहे हैं। इनकी कैटेगरीज है, कैटेगरी वन, कैटेगरी टू, लंबी चौड़ी लिस्ट है। बाहर बहुत सारी चीजें चलती हैं, वो इन सारे कॉन्सेप्ट को बताएँगे। क्लियर है बच्चा? पक्का? चलिए नेक्स्ट क्या लिखा है, पब्लिक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन। ये सारे के सारे फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है पब्लिक, कौन से वाले? पब्लिक को लेकर जिनका कंसर्न है, ठीक है। शेड्यूल कमर्शियल बैंक समझते हैं, सारे के सारे बैंक एग्जाम्पल एसबीआई ये सब सारे सारे, ठीक है। मल्टीलेटरल और क्या लिखा है, बायलेटरल। मल्टीलेटरल वर्ड का मतलब बहुत सारा, बायलेटरल मतलब दो, दो लोगों का अग्रीमेंट होना इज बायलेटरल। मल्टी मतलब बहुत सारे, यूनिलेटरल किसी से कोई अग्रीमेंट नहीं, अकेला ही मैं हूं, ठीक है। यूनि मतलब एक, बायलेटरल मतलब दो, मल्टीलेटरल बहुत सारे। यहाँ पे उन्होंने बोल दिया कुछ फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है, डेवलपमेंट फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है जो कि किस तरीके से काम करे, मल्टीलेटरल मतलब बहुत सारी जगह पर, बायलेटरल मतलब दो जगह, यूनिलेटरल नहीं। क्या ये बात समझ में आ रही है? लिस्ट है ये पूरी की पूरी, क्या है? लिस्ट। हर लिस्ट की एक गहराई है, हर लिस्ट की एक गहराई है। और सबका मैं क्या बता रही हूँ बच्चा? इंट्रोडक्शन। सबका क्या बता रही हूँ? इंट्रोडक्शन। फिर क्या लिखा है? स्टेट के क्या लिखा है? Industrial development corporation. Industrial development corporation अभी पढ़ा। इंश्योरेंस कंपनी समझते हैं? इंश्योरेंस कंपनी क्या करती है? आपसे पैसा लिया और क्या करती है? इन्वेस्टमेंट करती है। अभी भी तो पढ़ा हमने, इन्वेस्टमेंट इंस्टीट्यूशन, एलआईसी, ये सब। इंश्योरेंस कंपनी जो कि कहाँ रजिस्टर्ड है, इनकी खुद की। हम पढ़ रहे हैं क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल बायर है कौन, जो कंपनी में बड़ा लमसम पैसा लगाती है। इन्होंने कहा इंश्योरेंस कंपनी है ना, आपके पैसों को क्या करती है, संभाल के रखती है क्या, मार्केट में लगाती है। प्रोविडेंट फंड, फंड समझते हैं, पापा लोग की एक फंडिंग कटती रहती है एम्प्लॉइज का, है ना, तो जो वो फंड्स वगैरह जो रहता है वो फंड कंपनी इकट्ठा करके क्या अपने पास संभाल के रखती है, मार्केट में लगाती है। Provident fund minimum corpus, corpus मतलब कि मिनिमम फंड, पूरा पूरा पैसा कितना इकट्ठा होता है। उन्होंने क्या बोल दिया है, 25 करोड़। मतलब क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल बायर वो पेंशन फंड है जिसका फंड इकट्ठा होकर कितना हो गया है, 25 करोड़।
अगर मान लो आईटेक्स, आईटेक्स ने क्या किया बच्चा, अपने सारे एम्प्लॉयज की फंडिंग, फंड को इकट्ठा किया, ठीक है, और मैं इस पूरे फंड के पैसे को क्या कर रही हूँ बच्चा, मेरी एक ऑर्गेनाइजेशन है जो पैसा लगाती है, ठीक है, मेरी ऑर्गेनाइजेशन अगर 25 करोड़ से ज्यादा है तो मैं क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल बायर हूं, 25 करोड़ से कम है तो मैं क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल बायर नहीं हूं। नेक्स्ट, पेंशन फंड भी होता है बच्चा, जैसे प्रोविडेंट फंड होता है वैसे क्या होता है पेंशन फंड, इसका भी मिनिमम कॉर्पस कितना, 25 करोड़। क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल बायर बड़े बड़े इन्वेस्टमेंट प्लेयर्स हैं जो बड़ी बड़ी कंपनीज में बड़ा बड़ा पैसा लगाती है, और इसकी ये पूरी लिस्ट है। नेशनल इन्वेस्टमेंट फंड, ये एक स्कीम होती है जिसमें पैसा दिया जाता है। इस फंड, इस पूरे फंड को मैनेज करने वाला कौन है, सेटअप करने वाला है गवर्नमेंट, सरकार है हमारी। तो इन्होंने कहा भैया ये भी क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल बायर है, क्योंकि सरकार इस पैसे को क्या संभाल के रखेगी, मार्केट में लगाएगी ना, थोड़ा बढ़ जाए भैया पैसा। इंश्योरेंस फंड, यहाँ इंश्योरेंस कंपनी था, ध्यान देना, यहाँ पे अलग से इंश्योरेंस फंड बना दिए गए। इंश्योरेंस फंड सेटअप बाय और मैनेज बाय, क्या लिखा है बच्चा, आर्मी। अभी तक ये सब प्राइवेट लोगों की बात हो रही थी, इन्होंने कहा भैया अब हम सरकारी की बात करते हैं जिसमें आर्मी, नेवी और एयरफोर्स आ जाते हैं, जो कि हमारी यूनियन ऑफ इंडिया। हर सरकारी बंदे का फंड कटता है, अब इस पैसे को इकट्ठा कर कर सरकार कहीं ना कहीं मार्केट में लगाती है। अगर वो मार्केट में लगाती है, इसकी कोई लिमिट है क्या? नहीं, इसकी कोई लिमिट नहीं है। जितना भी वो मार्केट में लगाती है उनके इंश्योरेंस को लेकर, क्योंकि आपको मालूम है बच्चा, अगर किसी बंदे की डेथ हो जाती है तो उसकी पूरी फैमिली को गोद ले लिया जाता है बाय दी गवर्नमेंट, फैमिली उनको पेंशन दी जाती है, नौकरी दी जाती है, ऐसा बहुत कुछ किया जाता है, ठीक है। तो उन्होंने कहा अगर वो इंश्योरेंस फंड है जो आर्मी के लिए, अगर वो इंश्योरेंस फंड है, क्या लिखा है, डिपार्टमेंट ऑफ दी पोस्ट, मतलब पोस्ट ऑफिस वाली भी तो सरकारी है, उनकी तो बहुत सारी स्कीम चलती है। उन्होंने कहा ये पोस्ट ऑफिस की जितनी भी इंश्योरेंस फंड है इसका पैसा भी सिक्योरिटी मार्केट में लगता है। और सिस्टमेटिकली क्या लिखा है, नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी, ये भी कहाँ पैसा लगाती है बच्चा, सिक्योरिटी मार्केट। इन शॉर्ट सबका कंक्लूजन क्या है अब समझो, हम पढ़ क्या रहे हैं, फाइनेंशियल सिस्टम, फाइनेंशियल सिस्टम में फाइनेंशियल मार्केट समझ में आ गया, ध्यान दो ध्यान दो। अभी हम क्या पढ़ रहे हैं, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन, ये वो लोग हैं ना जो पैसा लगाते हैं मार्केट में। तो हम, हम नेशनल लेवल, स्टेट लेवल पढ़ चुके हैं। अब इन्होंने बोला एक क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल बायर होता है। ये qualified institutional buyer as per SEBI कौन कौन होते हैं, उनके नामों की क्या है बच्चा, लिस्ट है, जिसमें से हम कुछ को डिटेल में पढ़ेंगे। म्यूचुअल फंड को डिटेल में पढ़ चुके हैं, वेंचर यहीं पे डिटेल में पढ़ेंगे, ऑल्टरनेटिव यहीं पे पढ़ेंगे, फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर यहीं पढ़ेंगे, और इसमें से नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल दूसरे चैप्टर में पढ़ेंगे। स्टेट का तो पढ़ ही चुके हैं, है ना, तो कुछ पढ़ चुके हैं, कुछ डिटेल में पढ़ेंगे। तो ये कुछ नहीं, पूरा कोर यहाँ लिखा है। अगर मैं मीनिंग की बात करूं जनरल सेंस में, कौन थे ये लोग? ये बायर्स थे, कंपनी का शेयर खरीदते हैं बड़े लेवल में।
ये एक तरीके से अपने एरिया के एक्सपर्ट है, इनके पास अच्छा खासा पैसा रखा हुआ है। ये दिमाग लगाते हैं कि भैया कहाँ पैसे लगाए ताकि हमारा इंटरेस्ट वहाँ से आ जाए, हमारा पैसा और डबल ट्रिपल जो भी हो जाए। जिसका पैसा रखा है उसको तो देने देना, खुद की भी तो कमाई करेंगे। और ये कौन लोग हैं, ये पूरी लिस्ट है। अब इसमें से कोई एक आध वर्ड नहीं समझ में आया होगा, जो डिटेल में आने वाला है वो मैं बता देती हूँ, बता ही दिया है, और जो नहीं समझ में आया वो मुझसे पूछो ताकि मैं उसे और अच्छे से एक्सप्लेन कर सकूँ। क्लियर है? चलिए तो बच्चा हमने अभी मुझे बताओ कितने फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन पढ़े? तीन ही पढ़े। नेशनल लेवल, स्टेट लेवल और आगे बहुत सारे नाम पढ़ेंगे, हिम्मत बाँध के रखना, ठीक है। तो यहाँ पे सभा को करते हैं सम्मान, ठीक है।